पहेलियों पर आधारित कारिक्रम आओ क्विज करें आज की पहेली है एक पैर और धेरों हाथ आज मौसे से बहुत बड़ी पहेली पूछेंगे मौसे बता नहीं पाएंगे मौसे के लिए बहुत बहुत बड़ा है हाँ बच्चो क्या हो रहा है नमस्ते नमस्ते कुछ खुसर खुसर चल रही है मतलब कोई शैतान ही आ रही है तुम लोगे दिमाग में पहेली पूछो अभी तो मैं आई हूँ अभी मुझे बैठने तो दो फिर पूछ लेना पहेली बैठ जाओ बैठ जाओ अच्छा ठीक है लो बैठ गई जिसमें मुश्किल से गिर जाते उसमें निकलनी पाते वो क्या है जिसमें मुश्किल से गिर जाते पर निकलनी पाते उसमें मुश्किल से गिर जाते पर निकलनी पाते मेरी पहली तो आप बता ही नहीं पाओगे अच्छा तुम भे पूछ लो देखते हैं कितनी हिम्मत है तुम्हारे अंदर मौसी से मुश्किल पहली पूछने की तो मेरी पहली है हाँ जी पूछो पूछो जल्दी से पूछो एक पैर और धेरो हाथ खड़ा में रहता हूँ दिन राथ एक पैर और धेरो हाथ खड़ा में रहता हूँ दिन राथ यह कोई राक्षस है क्या मैं तो डर गई भई आगी सुनिया हाँ हाँ सुनाओ सुनाओ मौसी डर गई एक पैर और धेरो हाथ खड़ा में रहता हूँ दिन राथ सांस मैं लेता हूँ और जीती दुनिया है अच्छा आगे बोलो आगे सांस मैं लेता दुनिया जीती मुझ पर चिडियों का घर साथ धूप में अपना बनाता खाना हरा रंग है मुझको खास बादल से है मेरी दोस्ती बादल से है मेरी दोस्ती कुछ-कुछ समझ में आ रहा है रेकिस्तान ना आता पास बता दूँ पक्की बाद सही जवाब दूँगी तो मुझे क्या मिलेगा पारी पारी दोगे पक्का ना ये है पेड पेड़ी है ना मौसी ने बता दिया ना और क्या तुम्हारी मौसी भी तुम्हारी तरह समझदार है मौसी आप सोच होता है आपको कैसे बता चला बता कैसे चला सच बताओ पहले तो मैं थोड़ा सा परेशान हो गई थी मुझे लगा शायद मैं तुम्हारी पहली का जवाब नहीं दे पाऊंगी कुछ समझ में ही नहीं आ रहा था हाँ कुछ समझ में नहीं आ रहा था पर बाद ने सोचा पेड का तना एक पैर हुआ जिस पर वो खड़ा रहता है है ना पिर उसकी डालियां उसके धेरों हाथ हो गए ठीक और चड़िया पेड पर अपना घोसला बनाती है ठीक है ना पेड फूलों को लगा कर हमारे दुनिया सुन्दर भी करता है क्या बात है बहुत अच्छी बात है जब पेड सांस लेता है उसे ऑक्सिजन निकलती है और पेड हवा भी जलाता है और उसे हम जिंदा रहता है पेडों से हमें फल फूल मिलता है और पेडों से हमें लकिडियां मिलती है और दवाईयां मिलती है पेडों से खूब दवाईया बनाता है पेड़ों से हरियाली होती है पेड़ों से यी तो पादल की दोस्ती होती है देखो एक पहेली से हमारा ग्यान कितना बढ़ गया न么? है नme? हमने कितने सारी चीज़े सीख ली? छोटी सी पहेली के अंदर हमने अच्छी पहेली बनाई ला? क्या चाहिए औक्सिजन इस तरह पेड़ क्या करते हैं हमारी मदद करते हैं देखा तुमारी मौसी को भी कितना गुष पता है मानते हो ना मौसी आप तो बहुत इंटेलिजन थो तैंक यू थैंक यू कॉंप्लिमेंट के लिए थैंक यू सो माच जहां पर बहुत सारे पेड़ों महाँ पर रिगिस्तान नहीं बन पाता हाँ हाँ भई ये भी पता है तुम्हारी मौसी को तो इतनी बुद्धु तो नहीं होंगी ना मैं हाँ इसलिए तो कहते हैं खुब पेड़ लगाओ ताकि खुब हर्याली हो मैंने तो अपने घर में बहुत पौदे लगाए बहुत अच्छी बात है और मेरे घर पे तुलसी और मनी प्लांट है तो मुझे ठीक से समझ में आ गई पहली मैं बताती हूँ घलत बोलू तो मुझे बता देना पैर तना और डालिया हाथ पैर तना और डालिया हाथ पेड़ खड़ा रहता दिन रात सांस ये लेता दुनिया जीती इस पर चड़ियों का घर साथ धूप में खाना पेड़ बनाता हरा रंग है इसको खास बादल से है इसकी दोस्ती रेगिस्तान ना आता पास रेगिस्तान ना आता पास आओ क्विज करें अभी आप सुन रहे थे पेड़ पर आधारित ये पहेली कलाकार सुचित्रा गुप्ता और बच्चे धुनियंकन बटिलेंग लिंडो और शानु मुक्सीम निर्मान सहयोग मयंक थपलियाल निर्मान निर्देशन वध्वनिसंपादन वंधना अरिमर्दन तथप्रस्तुती C.I.E.T. and C.E.R.T.